आज बात करते हैं लेटेंट व्यू एनालिटिक्स लिमिटेड के बारे में। देखिए, इस स्टॉक में कहीं ना कहीं एक डाउन साइड ट्रेंड चालू हो गया है। कंसोलिडेटेड जोन जो नीचे की साइड में बनता जा रहा है, उसमें लोग हद से ज़्यादा पैनिक हो रहे हैं कि कहीं ना कहीं इसमें एक डाउनवर्ड ट्रेंड ना देखने को मिल जाए। ये स्टॉक कुछ दिनों पहले बहुत ही अच्छा अप ट्रेंड दिखाया था, देन उसके बाद एक डाउन ट्रेंड बनाना चालू कर दिया है। इस अगर स्टॉक की हम फंडामेंटल एनालिसिस की बात करें तो इसका जो पूरा मार्केट कैप है वो 8,215 करोड़ का है। वॉल्यूम भी 3 लाख के करीब करीब ट्रेड हो रहे हैं। सेल्स की बात करें तो 2022 के ईयर में काफ़ी अच्छी सेल्स 408 करोड़ रुपए की आ, सेल्स इसने बनाई थी, जो कि पिछले सालों से काफ़ी अच्छी है। ईपीएस छः रुपये पर है। अगर C G C A G R profit देखें तीन साल का तो पच्चीस परसेंट पर है। आर ओ ई इसका पंद्रह पॉइंट जीरो नाइन पर ट्रेड कर रहा है। देखिए, स्टॉक में जो फंडामेंटल है वो अच्छे हैं, बट कहीं ना कहीं इसके जो टेक्निकल एनालिसिस है वो हमें इसमें सेलिंग का सिग्नल जनरेट करते हैं। मूविंग एवरेज की बात करें, आर एस आई की बात करें तो दोनों इसमें सेल का सिग्नल जनरेट करते हैं। और जो एम ए सी डी है वो कहीं ना कहीं इसमें मॉडरेट लेवल पर बनता है। तो स्टॉक पे फ़िलहाल कोई बाइंग अपॉर्चुनिटी नहीं है, लेकिन जो होल्ड करे हुए हैं उनके लिए अगर लॉस ज़्यादा हो रहा है तो बिल्कुल होल्ड करके रखें और एक लॉन्ग टर्म नज़रिया बना लें। ये लॉन्ग टर्म के लिए स्टॉक काफ़ी अच्छा पोटेंशियल बना के देगा और अच्छा खासा जाए।